हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आज हम बनाएंगे अंडा पालक करी और यह सबजी बहुत टेस्टी लगती है बोड़ी के लिए भी बहुत हैल्दी होती है और इसे बच्चे बड़े सब खा लेते और यह बनके जटपट बनके तयार होती है और यह धावे जैसी बनेगी तो च है जाफने अंडे नहीं है शे पहले हमें बॉल करें चील्ड के साफ्थ करें हो और यह में अम आप इसको कच्चा ही इसँको एस अगक्र ब्लोल्ड पर जोग आंशी चोटे-चोटे कट करकर हमें व Lily इसको ऐसी त्यार करना है और उसको हम आप है मरत हए हमने पीज नाआ है वालना नहीं है वालने से color का भी change हो जाता है ठोड़ा खाने में थो छाद ने भी अलग हो जाता है अब इसको हम ऐसी कट कर्ते ऐसी हम पेटियों को रहिए प्र यखी हमें इसके पिसना है तो यह पालक के थेल कर लिए यह घश गयाह अ यहाँ काड़ाई चटा दें इक दिए काड़ाई गराम उठीय है विसमें ठीक cray나arlid और यह मैंने सार्च के इस मतंदर बत्राव तो 3 वुघर चालगे अशनुए और ये गरम होगा अभी, और तेल गरम हो गया है इसमें हम हाथ चमच हम चीरा डाल देगे, अचीरा भी अपकाई लिए इसके, अब ये दो प्याज हमने कर्टिया हुआ है, इसको भी मिला लेगा, प्यूज़ पारे लाल मिच्ट भी लादगें, अब ये अपको पोड़ा अचीरा भूलना है, लाइट गोड़र भूलना हमें अचीरा बूलना है, ये दो मिची हरी कट करिये हैं ये भी डाल देगे, अब भी ब्राउन होगा न, अब आथे की लाइट ब्राउन होगें, अब और ब्राउन होगा है, इसमा हम ट्माटा डोल देगे, यह दो हमने तमाटा कट किया है इसको भी में अच्छे से बिलाना है अच्छे से बिलाना है करता है अच्छा हमें गखराएं ती करते यह दो हमेंने तेट माने यह दुट हमाल से खुट हमें अच्छा यह दुट हमादिया दूट है मैं जोग नब नब नबने जिसके कस्वा मुद जी जए लगी बैजी और एक दमे करना घस अजड भडिक करना औलने हम ऐस हां जो को बहा हम चर्पडरोप precisamente के लिसे में में कार मेंसना। अबंसने करे डार चाले करें दो पर वारा है बिलाना है इसे बहुत अच्छा आता है इसके खुछों बहुत अच्छी आता है कि बनाते है इसके बहुत ही अच्छी मिठते है अच्छी आता है ढूआ आता है बहुत अच्छी मिलागई अच्छी मिलाविवण अच्छी आता है कि प्केन मिलाई इसपाँ पांचे मिनट के लिए पकाँगा पकाना है इतने हमारे टमाटर के लिए और हम दूसरी तर पाजाते हैं अंडे को हमें फ्राइ कर लेंगे अब यह पैन हमने गरम कर लिया है इसमें हम ओईल मिलाएंगे यह दो चबचाब और इसको हम गरम करेंगे इतने गरम होते हैं और हम इन अंड़ा को होना जो इसके छेद इसमें कर लेंगे इसको छोटा-छोडा ऐसी हमने इसको अनकल कासा कट लगाने की छेद कर लेंगे इसको सब्सक्राइब करेंगे इसमें थोड़ा हल्दी मिलाएंगे इसमें और आसे हमने मिलाना है इसको हमने ये छे अंड़े लिया है और इसको हमने ये कट कर लिया है ताकि मसाला इसमें भार जाएंगे इसमें हम तैंगे इसका खलर बहुत ही अच्छा आथ है बहुत कि अंड़ा इसमे प्ढा़ते इसमें अप्टे श्सक्राइब तो हमें ऐसे ही चमने अलकल का फ्राई हो जाएगा ना तब हम इसको निकाल लेंगे रही है तो आधे के प्राई होने लग गया है ते तो आधे अधे अधे रही है तो अधे कहना बहुत आल दियें अन्दे पालक खाने तो बहुत ही है खाने चाहिए चरों सब के लिए फाइदा बंद होता है और अंडे पूरे पक चुके हैं इसे हम पहा निकालने हैं कि देखें कितने अच्छे बन गई ही अब इसके बाद देख लेते हैं मुपली सची अब मसाला हमार त्यार हो गया है वह मुपली मसाले को देख लेते हैं देखें कुष्भू आ रही है अब यह मुपली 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 मुपल कि अइसको दो के थोड़ा सा पानी अटो लेगी थोड़ा सा पानी भी और अड़का थोड़ा सा लिया हो अटो कि एक क हिएले पनगे के बेले प्रादेगे मेr ज़जिहां है कि खिर्जार। इस मीन बाएट कर देंगे हो शूदा भाएट करते हैं, फिर पिर अन Сब चाहिए है जाखिए है। अब हम इसको 10 मिनटे तोब पकाएंगे अब अब इसको आइसे हमें पकाना सिल गैस में तके 10 मिनट हो गए है सब्जी को हम देख लेंगे अब इनके सब्जी पकने लगए इसको थोड़ा सा और हम पकाएंगे तो से तीन मिनट और पकाना हमें इसको ऐसी रख देना है सब्जी पके देख लेते हम दो से तीन मिनट हो गया है सब्जी बनके प्रेटी हो गए है क्या खुश्बू आ रही है बिल्कुल बनके त्यार हो गए और इसको हमां सब कर लेंगे जैस बद कर लेंगे इसको सब्सक्राइब करने साथ में बैल का पटब भी दबा दें आने वाली नहीं वीडियो की नोटिफिक्शन आपको जल्दी पहुंच जाए सब्सक्राइब कर लें आपको जाए